Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 27 अप्रैल 2021 और देख लेते हैं Indian Express की important News जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करने वाले हैं। फ्रंट पेज पे फिर से कोविड वेव से रिलेटेड ही सारी न्यूज़ हैं, जिनमें आप इधर देख सकते हो कि मद्रास हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ India को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर शो कर रहा है अभी election commission of India, even murder के चार्जेस लगने चाहिए। क्योंकि अभी जो इलेक्शंस की बात करें तो इलेक्शन चल रहे हैं कहाँ कहाँ पे, तमिलनाडु की बात करो, केरला की बात करो, या आप इधर वेस्ट बंगाल की बात करो, तो एक और स्टेट है दिमाग से निकल रहा है, तो ऐसे चार स्टेट, पुदुचेरी, यूटी, ऐसे इलेक्शंस यहाँ पे कंडक्ट कराना और दूसरी तरफ इलेक्शन को कंडक्ट कराते टाइम पे पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा उन जो प्रोटोकॉल्स डिफाइन किए गए हैं कोविड स्प्रेड को रोकने के लिए, उन प्रोटोकॉल्स को ब्रीच करना, तो ये बहुत ही चिंता की बात है। ऐसे में मद्रास हाई कोर्ट में पिटिशन लगाई गई तो मद्रास हाई कोर्ट ने बहुत बुरे तरीके से लताड़ा है इलेक्शन कमीशन ऑफ India को। बोला ब्लूप्रिंट हमारे सामने आप रखो कि कैसे आप काम करोगे, नहीं तो हम काउंटिंग को रोक देंगे, यहाँ तक धमकी दी है। तो बेसिकली इसको धमकी ना समझ करके जो लापरवाही है उसके लिए हल्का सा एक अलर्ट तो देना ज़रूरी है, वो काम यहाँ पर हाई कोर्ट ने किया है। बेसिकली इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, बस एक हम आप कह सकते हो कभी भी अगर आपके पास में जुडिशियल एक्टिविज्म से रिलेटेड कभी लिखने को मिले, ठीक है, तो जुडिशरी की एक्टिविटीज़ से रिलेटेड, या फिर आप पीआईएल की बात करो जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन से रिलेटेड जो हमारे चैप्टर है लक्ष्मीकांत में, उससे रिलेटेड कभी कुछ लिखना हो तब ये पोर्शन आप उठा सकते हो लिखने में एग्जाम्पल के तौर पे, राइट। इधर दिल्ली में अशोका होटल को कोविड फैसिलिटी में कन्वर्ट करना, ये तो देखो बहुत ही ज़्यादा दुखद बात है कि अभी जो वैकेंट ऑफिसेज हैं उनको अब धीरे धीरे कन्वर्ट, मतलब कंपनी से हेल्प मांगी जा रही है कि जो वैकेंट ऑफिसेज हैं उनको अब कन्वर्ट कर दिया जाए कोविड फैसिलिटीज़ के लिए। इधर यूएसए ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट डिक्लेयर की है कि हम India के साथ में पूरा साथ देने के लिए रेडी है। देखो बेसिकली हुआ क्या था कि आ, India की तरफ से रिक्वेस्ट बहुत सारी गई, बहुत सारी सिचुएशन पूरे वर्ल्ड के सामने निकल के आ गई कि हाँ India में सेकेंड वेव ऑफ कोविड नाइन्टीन का आउटब्रेक हो चुका है। ऐसे में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट की तरफ से या वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी तरफ से कोई स्टेटमेंट ना आना कि हम India को सपोर्ट करेंगे, क्या करेंगे, तो बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म देखने को मिला, राइट। तो ऐसे में फिर बाद में कल जाके इन्होंने फिर ट्वीट किया कि हाँ हम India के साथ में हैं, India ने हमारा बुरे टाइम में सपोर्ट किया तो हम भी करेंगे, तो ये चीज़ बोली गई है। बेसिकली इसमें तो इतना ही था। बाकी इधर ये जो बताया ना न्यू नॉर्म्स कि कैसे हम ट्रीट कर सकते हैं कोरोना पेशेंट्स को, तो दो मेन इंपॉर्टेंट आउटकम्स निकले हैं, मतलब मीटिंग हुई है, वो दो आउटकम्स यहाँ से हम अभी देख लेते हैं।
उनमें पहला तो ये कि कोविड नाइन्टीन की इस चेन को कैसे तोड़ा जा सकता है। बोल अगर कोविड पेशेंट कहीं पर भी है तो घरों पर भी मास्क लगा करके रखो सबको, जिससे क्या होगा, घर पर ही ये जो ट्रांसमिशन की चेन है इसको तोड़ा जा सके। दूसरा ये बताया कि किसी की कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आए या नेगेटिव आए उसको साइड में करो। अगर किसी के क्लासिक सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं ना कोविड नाइन्टीन के, उनको ट्रीट करो, चाहे R T P C R की रिपोर्ट पॉजिटिव आए नेगेटिव आए कोई मैटर नहीं है, ठीक है। तो कहने का मतलब घरों पे मास्क लगवा दो कोविड पेशेंट्स के, और जिनके सिम्टम्स आ रहे हैं उनको आप ट्रीटमेंट दो कोविड नाइन्टीन का, जो आप ट्रीटमेंट देते हो क्लासिक, समझ गए। तो ये दो नई रिकमेंडेशन आई है नए नॉर्म्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। इसके अलावा एक न्यूज़ इधर है कि सुप्रीम कोर्ट की जो सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी है उसने गोवा रेल प्रोजेक्ट को रेड फ्लैग, that means उसको रोक दिया है, और एक पावर प्लांट का प्रोजेक्ट है और एक रोड का पावर का प्रोजेक्ट है, एक रोड प्लान है, उनको थोड़ा चेंज करने के लिए कहा है। तो बेसिकली इसको हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे। बाकी और एक भी ऐसा आर्टिकल नहीं है, एक भी ऐसी न्यूज़ है जिसको हमें डिटेल में देखना हो। इधर पॉलिटिकल कोलैबोरेशन के लिए ऑपोजिशन पार्टीज रेडी हैं, that is very good. Tamil Nadu में स्टरलाइट प्लांट, इसको रीओपन करने की बात की जा रही है क्योंकि ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो बढ़ रही है, कोविड नाइन्टीन पेशेंट जैसे बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है, तो उसकी प्रोडक्शन को कंटिन्यू करने के लिए तमिलनाडु में अभी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है उनकी मीटिंग हुई है और उन्होंने स्टरलाइट प्लांट को रीओपन करने की बात की है। अब बेसिकली ये जो स्टरलाइट प्लांट है ये देखो, यहाँ पर 2018 की बात है शायद, जहाँ तक कि 2018 के लगभग तीन साल पहले यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से इस प्लांट में बहुत कोशिश है, वेदांता ग्रुप का है ये प्लांट, कॉपर प्लांट है, कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट, ठीक है। तो वहाँ पर क्या पुलिस फायरिंग करवानी पड़ गई थी और पुलिस फायरिंग के चलते बहुत सारे लोकल लोगों की डेथ हो गई थी, तेरह जनों की डेथ हो गई थी, ठीक है। तो ऐसे में इस प्लांट को फिर बंद ही करना पड़ा था, ओके, कि बोला इकोलॉजिकल इशू है, हमारे यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाएगी, ऐसे करके वहाँ की लोकल पब्लिक ने बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन किया था। फिर अभी भी आप देखोगे कि ऑल पार्टी मीटिंग में जैसे ही बातचीत हुई ना कि हाँ चलो ठीक है स्टरलाइट प्लांट को, ये जो थूथुकुडी है तमिलनाडु में, थूथुकुडी में है ये कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट, ओके, तो यहाँ पर फिर प्रोटेस्ट करने वाले जो लोग थे उनसे फिर से बातचीत की गई, तो लोगों ने तो अभी भी अपनी तरफ से मना किया है कि हम बिल्कुल भी रेडी नहीं है, चाहे इमरजेंसी की कितनी क्या रिक्वायरमेंट हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो पॉइंट यहाँ पर हमारे लिए क्या है, नंबर वन कि स्टरलाइट प्लांट कहाँ पर है, थूथुकोरिन में है ये लोकेटेड है, ऑक्सीजन पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा बस केवल फैक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से हमने ये थोड़ा देख लिया, राइट। और इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। लोगों को डर फिर से कोविड का लग गया है तो कैश हाथों में बहुत आने लग गया है, लोगों के हाथ में कैश बहुत आने लग गया है अब धीरे धीरे।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने भारत बायोटेक और सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से रिक्वेस्ट कर दी कि भाई आप अपने प्राइसेस को रिड्यूस कर दो, क्योंकि क्रिटिसिज्म बहुत हो रहा था। क्योंकि आप देखोगे भारत बायोटेक ने ये कहा कि हम स्टेट गवर्नमेंट्स को छः सौ रुपये पर डोज के हिसाब से अवेल कराएंगे वैक्सीन, और तो वहीं पर प्राइवेट हॉस्पिटल्स को बारह सौ रुपये पर डोज के हिसाब से अवेल कराएंगे। दूसरी तरफ सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने ये कहा कि चार सौ रुपये पर डोज के हिसाब से हम स्टेट गवर्नमेंट को अवेल कराएंगे, तो वहीं पे छः सौ रुपये पर डोज के हिसाब से प्राइवेट हॉस्पिटल्स को अवेल कराएंगे। तो ये प्राइसेज इतनी ज़्यादा हो गई थी कि इनइक्वालिटी, वैक्सीन इक्विटी नहीं आ पा रही थी, और इसके चलते बहुत ज़्यादा ऑपोजिशन स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा भी किया गया और लोकल जो लोकल जो एक्टिविस्ट हैं उनके द्वारा भी किया गया। ऐसे में सरकार ने फिर बाद में इन दोनों से बात कर ली, भारत बायोटेक से और सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से, कि भाई ये प्राइस राइज वाला जो इशू है ना, इसको तो आप कंट्रोल ही करो, नहीं बात बन पाएगी, ठीक है, जो कि एक अच्छी बात है। आगे चलते हैं। वर्ल्ड पेज पे कोविड से रिलेटेड बहुत सारी न्यूज़ है, बट हम यहाँ पर देख रहे हैं, अगर आप कोई एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो एक्सेप्ट UPSC एंड स्टेट पीएससी, दूसरी कोई एग्जाम की, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से कि अभी जो ऑस्कर अवार्ड्स हैं उनमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड किसको मिला है, तो आप देखोगे इसको Nomadland. Number two best actress का अवार्ड किसको मिला है, ये है फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड को, ठीक है, नोमैडलैंड में ही। बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है, Anthony Hopkins the Father movie से। ओरिजिनल स्क्रीन प्ले की अगर बात करो, जिसमें प्रॉमिसिंग यंग वुमेन का पॉइंट ऑफ व्यू से एमरल्ड फेनल को मिला है। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के एक्टर का जो ऑस्कर अवार्ड है वो मिला है डैनियल कालू Kaluuya and Judas and Black Messiah, ठीक है, इस मूवी के लिए, ठीक है, जुडास एंड ब्लैक मसीहा करके इस मूवी में ये एक्टर है। तो बेसिकली आप देख सकते हो यही तीन इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं, बाकी और आप देख सकते हो इधर ये लिस्ट आपके सामने स्क्रीन में है ही। ओके, आगे चलते हैं। इसके अलावा इस ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में इंडिया को भी याद किया गया, जिसमें आप देखोगे इंडिया का लिंक क्या देखा गया, वो है कि माई ऑक्टोपस टीचर, ये मूवी जो रही इसमें इरफान खान और आतिया, आतिया बेसिकली यहाँ पर आप देखोगे ये है कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर भानु आतिया, इनको याद किया गया इस मूवी की सक्सेस में, ठीक है। इसको आप देखोगे अवार्ड मिला है इनको, जो माई ऑक्टोपस है इसको क्रेडिट मिला है कि अपनी बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए। ओके, ये आप ध्यान रखोगे, कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर भानु आतिया और लेट इरफान खान, ये पिछले साल जब आउटब्रेक हुआ था, लॉकडाउन का टाइम था, उस टाइम पे जब हमने खोया था इरफान खान को, तो इनको भी याद किया गया बेसिकली। ओके, आगे चलते हैं।
फिर Explained page पे देखो पूरा ही कोविड से रिलेटेड है और एक आर्टिकल है ऑक्सफोर्ड उससे ऑस्कर से, तो ऑस्कर वाला तो देखो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है नहीं देखना। बाकी कोविड वाले में भी अगर देखो तो हर्ड इम्यूनिटी की बात की जा रही है। हर्ड इम्यूनिटी का मतलब हो गया कि बहुत सारे लोग, उन लोगों में से कुछ लोग हैं कमज़ोर और ज़्यादातर लोग हैं स्ट्रॉन्ग। तो ऐसे में अगर यहाँ से इन्फेक्टेड बंदा आता है और स्ट्रॉन्ग लोगों को इन्फेक्ट कर देता है तो स्ट्रॉन्ग लोगों को ज़्यादा परेशान करेगा नहीं कोविड। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, ये जो कच्चे लोग हैं ना, जो बीमारियों से ग्रसित हैं, बूढ़े हैं या उनकी इम्यूनिटी वीक है, उन लोगों को परेशानी नहीं होगी क्योंकि ये यहीं पर रुक जाएगा इन्फेक्शन और ये सब सही हो जाएंगे। तो ऐसे में इनका प्रोटेक्शन बिना कोई इलाज के ही हो गया कि नहीं। बस यही है हर्ड इम्यूनिटी, इसको हम बार बार देख चुके हैं, बहुत बार देख चुके हैं, ठीक है। तो मतलब एक ग्रुप ऑफ कम्युनिटी जिसमें लोगों की ज़्यादातर, बहुत से लोगों की इम्यूनिटी अच्छे होने का फ़ायदा उन लोगों को मिले जिन लोगों की इम्यूनिटी वीक है, चाहे वो बुढ़ापे की वजह से, चाहे कोई दूसरी बीमारी की वजह से हो, चाहे कोई और वजह हो, ठीक है। तो ऐसे में क्या हो गया, सब लोग प्रोटेक्ट हो गए। तो क्या हर्ड इम्यूनिटी यहाँ पर सबको बचा रही है? तो राइटर यहाँ पर बोल रहे हैं कि देखो एक्सट्रीम पॉइंट से हम यस भी नहीं कह सकते और एक्सट्रीम पॉइंट से हम नो भी नहीं कह सकते। पॉइंट यहाँ पर यह है कि हमें बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है क्योंकि ये जो सेकंड वेव ऑफ कोविड नाइन्टीन आई है, बोला बहुत ज़्यादा इन्फेक्टियस ये वायरस है, बहुत जल्दी ये कम्युनिकेट कर रहा है, हवा से भी बहुत जल्दी इन्फेक्शन क्रिएट हो रहे हैं इसमें, ठीक है। तो इससे आप बच के रहने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो हमने शुरू में देख लिया, घरों पे भी मास्क लगाओ अगर इन्फेक्शन आपको फील होता है तो। और दूसरा आप कर सकते हो जो कोविड पॉजिटिव रिपोर्ट आए या ना आए, बट आप ट्रीटमेंट ले लो, राइट। तो ये दो तरीके बताए जा रहे हैं। तीसरा, गवर्नमेंट क्यों चाहती है कि घरों पे मास्क लगे, जो मैंने बता ही दिया आपको कि घरों पे अगर मास्क लग जाएंगे तो मान लो कि एक इंडिविजुअल बाहर से इन्फेक्टेड होकर के आ गया, इन्फेक्शन हुआ नहीं, और वहीं पे घर पे बूढ़े या कोई दूसरा कोई बीमारी से ग्रसित बंदा है घर पे, तो उसको अगर वो इन्फेक्शन हो गया तो उसके लिए घातक हो सकता है। तो ऐसे में वो बंदा खुद को ही प्रोटेक्ट कर ले पहले से ही तो बच जाएगा ना। तो घर वालों को बचाने के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा, इससे क्या हो जाएगा कि लोकल लेवल, मतलब घर के स्तर पर ही ये जो कम्युनिकेशन चेन है, ये जो ट्रांसमिशन चेन है, ये टूट जाएगी। तो इसके दो फायदे हो गए घरों पे मास्क लगवाने के, ठीक है। बाकी आपको पता ही है कि हमने देखा अभी कि मैकडॉर्मंड मैकडॉर्मंड को नोमैडलैंड के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है क्या हॉलीवुड बूढ़ा होता जा रहा है कि बूढ़े लोग ज़्यादा अवार्ड जीत रहे हैं, जो कि हमारे काम का है नहीं। आगे चलते हैं। इकोनॉमी page पे बात आ रही है, एक तो ये तो वैकेंट ऑफिसेस को कोविड फैसिलिटीज़ में कन्वर्ट किया जा रहा है, बिल्कुल नहीं Discuss करेंगे। इधर गवर्नमेंट का फोकस कैसे भी करके अब ये है कि बजट को जैसा प्लान बनाया है बजट में उसको वैसा का वैसा इम्प्लीमेंट कर दे, क्योंकि डिमांड तो चारों तरफ से फिर से वही आने लग गई कि भाई इकोनॉमी को बूस्ट की ज़रूरत है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की सेकंड वेव आने के चलते इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रुक गई और उससे बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है इकोनॉमी को। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला कि गवर्नमेंट के पास में बजट में प्रपोजल ऑलरेडी है और गवर्नमेंट उसी पे काम कर रही है। तो चलो अच्छी बात है, जो प्रपोजल दिए हैं फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के बजट में आप तो उनको इम्प्लीमेंट कर दो, क्योंकि सबसे मेन जो काम है उसमें वो है कैपिटल एक्सपेंडिचर, कैपेक्स को इंक्रीज करना, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट करना। तो ये दो चीज़ें हो जाएंगी तो और चाहिए क्या है, यही तो है मेन चीज़। इससे क्या होगा, वो हमने फिर मल्टीप्लिकेशन फैक्टर के बारे में इनमें देखा था कि शुरुआत में जॉब क्रिएट होगी, फिर बाद में एडिशनल जॉब्स ऑटोमेटिकली क्रिएट होती है, इकोनॉमी में मल्टीप्लायर फैक्टर काम करता है फिर जब भी इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट सरकार करती है तो, ठीक है, इसी चीज़ से रिलेटेड है। दूसरा आपको पता ही है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना फिर से स्टार्ट करने की बात की जा रही है 1 मई से, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बस फ़र्क इतना सही है कि पिछली बार के कंपैरिजन में अब की बार जो 1 किलोग्राम दाल जो दी जाती थी वो अभी नहीं दी जाएगी, बस बाकी चीज़ें वो कि वो रिपीट होगी जो पिछली बार थी, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें डिस्कस करने के लिए, तो हम नहीं देखेंगे। बेसिकली एक तो ये वाला पॉइंट हम देखने वाले हैं अच्छे से कि 20 मिलियन बिग बास्केट, आप जानते हो big basket, okay, grocery website वाला जो प्लेटफॉर्म है, तो देख सकते हो कि यहाँ से 20 मिलियन डेटा यूजर्स का, मतलब जो यूजर्स हैं उनका डेटा लीक हो चुका है नवंबर 2020 में, और ये डेटा बिक रहा कितने में है, 30 लाख रुपए में बिक रहा है, आप ये देखो, ठीक है। तो एक तो ये आर्टिकल देखेंगे हम यहाँ से, और दूसरी न्यूज़ हम यहाँ से देखेंगे, आरबीआई ने प्राइवेट बैंक्स में जो एमडी, सीईओ ये हैं, इनकी एज को है वो 70 साल फिक्स कर दिया है। तो एक इस न्यूज़ को हम ढंग से देखेंगे, इधर नहीं देखेंगे, इधर भी नहीं देखने की ज़रूरत है। इधर थोड़ा सा जस्ट यहाँ पर ये है कि कोविड नाइन्टीन केसेज आने के चलते India में मोबिलिटी रिड्यूस हो गई, मोबिलिटी रिड्यूस होने के चलते India में ऑयल की डिमांड कम हो गई। जैसे कि हम जानते हैं कि India वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट और क्रूड ऑयल इंपोर्टर है, तो यहाँ पर ऑयल की डिमांड कम हो गई तो इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल सप्लाई के कंपैरिजन में डिमांड कम होना, और डिमांड कम है तो प्राइस फॉल, ये हो रहा है अभी फ़िलहाल। तो ज़्यादा कुछ देखने की ज़रूरत है नहीं। डब्ल्यूटीओ हेड ने ये कहा कल की एक मीटिंग में कि आप अगर ट्रेड रिफॉर्म्स लाना चाहते हो तो लाओ, पर चाइना को टारगेट करोगे फिर ट्रेड रिफॉर्म्स लाओगे तो चाइना चिढ़ जाएगा और वो रिफॉर्म्स जो हैं वो काम नहीं करेंगे। तो ऐसे में इनकी तरफ से सजेशन क्या आया है कि भाई काम करो चाइना को साथ में, कॉन्फिडेंस में लेकर के करो, ठीक है। देखो डब्ल्यूटीओ में 164 मेंबर्स जब तक यूनानिमसली वोट नहीं करते हैं, ठीक है, जब तक सारे मेंबर्स एक साथ काम वोटिंग नहीं करते हैं तब तक कोई भी ट्रेड रिफॉर्म एक इम्प्लीमेंट नहीं होता, राइट। तो ऐसे में चाइना को आप अगेंस्ट चाइना को आप ओपोज करोगे तो कैसे काम बनेगा। दूसरी तरफ चाइना पर क्या ब्लेम लगाए जा रहे हैं, और वो रियलिटी भी है। देखो वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन चुका है चाइना, और आज भी वो अपने आप को अगर डेवलपिंग बोलेगा तो काम कैसे चलेगा, ठीक है। तो, तो ये दो तीन बातें थी मेन तो। बाकी बस आपके सामने ये डब्ल्यूटीओ की जो डायरेक्टर जनरल है उनका नाम हाईलाइट करने के लिए ये देख लो, एनगोजी ओकोंजो इवेला, ठीक है, ये नाम आप याद रखोगे, डब्ल्यूटीओ की डायरेक्टर जनरल हैं ये। ओके, अब देख लेते हैं दो चार हमारे पास में जो आर्टिकल्स हैं उनको डिटेल में। फर्स्ट न्यूज़ है that is कि इकोसिस्टम को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी स्टैब्लिश की गई थी, उन्होंने ये कहा कि गोवा के रेल प्रोजेक्ट को तो रोको आप, और जो पावर लाइन बिछाने की बात है, रोड का जो प्लान है उसको आप थोड़ा सा चेंज करो। इन प्रोजेक्ट्स को पिछली साल सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया था, बट जैसे ही इनको अप्रूवल मिला तो फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट में ये मुद्दा पहुंचा, तो देखा गया कि भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मोलेम नेशनल पार्क जो कि साउथ गोवा में लोकेटेड है, इनके थ्रू कहीं ना कहीं इनका इंटरवेंशन हो रहा है इन प्रोजेक्ट्स का। तो ऐसे में फिर सुप्रीम कोर्ट की इस सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी ने इस पर इन पर रोक लगा दी और थोड़ा चेंज कर दिया, राइट। तो आपके लिए एक तो काम की चीज़ आ गई ये कि भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से स्टेट में है, गोवा में। सिमिलरली मोलेम नेशनल पार्क कहाँ पर है, गोवा में। दोनों नाम आप याद रखोगे, ठीक है। तो रेलवे लिंक जो था वो डेवलप करने की बात हो रही थी Castle Rock in Karnataka to Kulem in Goa. But problem क्या है, वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट आपको पता है ही, अगर आप नहीं देखी अभी तक ज्योग्राफी की बुक तो बुक जरूर खोल के देखो, जिसमें आप देखोगे mountains, physical division of India, ठीक है। उसमें आप देखोगे पेनिनसुलर इंडिया के पोर्शन की बात करोगे तो वेस्टर्न घाट इस तरफ है, वेस्टर्न कोस्ट के पैरेलल। तो यहीं पर आपको पता है गोवा इस तरफ है। तो ऐसे में क्या हो जाता है कि फ्रेजाइल इकोसिस्टम बहुत ज़्यादा है। हमें पता है एक हॉटस्पॉट के तौर पे हम देखते हैं बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स में से कंसिडर होता है वर्ल्ड के। तो इधर से अगर इस तरीके के डेवलपमेंट किए जाएंगे तो बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा वाइल्ड लाइफ को भी, और वहाँ पर जो इकोसिस्टम है उसको कितना ज़्यादा परेशानियाँ होने लग जाएगी। दूसरी तरफ जो इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो पावर लाइंस डालने की बात की जा रही है, तो उसके लिए कहा कि आप नया प्लान बनाओ, जो एग्जिस्टिंग 220 केवी की जो लाइंस हैं उन्हीं के पैरेलली 400 केवी की जो लाइंस हैं वो डाल दो, किलो वोल्ट, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा कि एडिशनल आपको इकोलॉजिकल एरिया को कवर नहीं करने की ज़रूरत होगी, मतलब ज़्यादा फॉरेस्ट को काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा वाइल्ड लाइफ पर इसका इम्पैक्ट नहीं जाएगा। सेम चीज़ रोड के ऊपर भी अप्लाई की है कि नेशनल हाईवे 4A जो कि आप देखोगे कर्नाटका के जो एनमोड है वहाँ से लेकर के मोल्लेम, मोल्लेम कहाँ पे आ गया आपको पता ही है, गोवा में। तो दोनों के बीच की जो ये लिंक बनाने की बात है, बोले इसकी हाइट थोड़ी बढ़ा दो, इससे क्या हो जाएगा, जो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है कि व्हीकल्स अगर निकल रहे हैं रोड पर से तो वहाँ पर जो वाइल्ड लाइफ है वो अगर क्रॉस करती है रोड को तो एक्सीडेंट्स ना हो, तो एलिवेशन बढ़ाने की बात की गई है। आप देखोगे ये बड़ी चिंता की बात है, कंसर्न है कि पिछले साल जब ये मुद्दा स्टेट कमेटी के पास पहुंचा तो उन्होंने भी क्लियर कर दिया इसको, और national board for wild life है उन्होंने भी इसको क्लियर कर दिया। जबकि जितनी रिकमेंडेशंस आई थी ना अलग-अलग कमेटीज़ की, जो उन्होंने ये कहा था कि भाई इन रिकमेंडेशन को ध्यान में रख करके फिर इम्प्लीमेंट करो, तो उनको तो बिल्कुल इग्नोर कर दिया था। क्योंकि देखो वेस्टर्न घाट बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल एरिया है, इकोलॉजिकली बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, और इतना प्रेशियस, मतलब बहुत प्रेशियस है कि हम इसको लॉस लूज़ नहीं कर सकते। तो इसी बात को ध्यान में रख करके सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी ने ये तीनों प्रोजेक्ट्स के ऊपर अपनी एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट के इस पैनल ने सीधा का सीधा अपनी तरफ से, अ, जो रेलवे प्रोजेक्ट है उसको तो हॉल्ट कर दिया, रोक दिया, और जो पावर लाइन प्रोजेक्ट है और रोड प्रोजेक्ट है उनको चेंज करने की बात कह दी। ठीक है, तो इसमें जो मेन चीज़ें थी वो हमने देख ली। अच्छा, इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि कर्नाटका में जो ये रोड का, रेल का डेवलपमेंट का क्यों ज़रूरत थी, वो ज़रूरत क्यों थी उसके लिए तो देखो सीधी सी बात है ट्रांसपोर्टेशन को ईजी बनाना। क्योंकि कर्नाटका का आप अगर मैप देखो तो हम एक, मैं एक बार फिर से ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ। कर्नाटका आप देखोगे इधर इस तरीके से यूँ है फैला हुआ, राइट। तो इधर आंध्र प्रदेश की तरफ से एक तो हिंटरलैंड ऑफ कर्नाटका अंदर की तरफ, और इधर आप देखोगे तो गोवा से, तो हिंटरलैंड कर्नाटका मतलब कर्नाटका का अंदरूनी जो भाग है वहाँ पर कोयले की ज़रूरतें पूरी करने के लिए या तो आंध्र प्रदेश का कृष्णापट्टनम ये एक पोर्ट है, या फिर गोवा का मारगांव है, यहाँ पर गोवा में है एक पोर्ट मारगांव, ये नेशनल पोर्ट है इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इनके थ्रू यहाँ पर कम्युनिकेशन पूरा हो पाता है, कोल की डिमांड पूरी हो पाती है, तो बोला उसके लिए ये कहीं ना कहीं रेलवे लाइन इंपॉर्टेंट थी। बट वही चीज़ है, अब इकोलॉजिकल फ्रेजाइल एरिया है वेस्टर्न घाट, तो उसके थ्रू जाने में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम थी, तो ऐसे में फिर सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी ने एक बार रोक लगा दिया। अब आपके लिए टास्क आ गई है। एक तो आप देखोगे कि वेस्टर्न घाट की इकोलॉजी को ध्यान में रखते हुए रिसेंटली दो इंपॉर्टेंट कमिटीज़, नाम बोल रहा हूँ मैं, के कस्तूरी रंगन और एक है माधव गाडगिल कमेटी, दोनों कमिटीज़ की रिकमेंडेशंस पे ध्यान दोगे और सेंट्रल गवर्नमेंट, अभी जो करंट गवर्नमेंट है वो कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशंस को मान रही है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे या फिर खुद तो जान ही लेना कम से कम, ठीक है। आगे चलते हैं अब।
नेक्स्ट न्यूज़ है data of almost 20 million Big Basket users leaked. ये बहुत बड़ी चिंता की बात है कि साइबर हैक हुआ है नवंबर 2020 में और ऐसे में बिग बास्केट के 20 मिलियन यूज़र्स का डेटा लीक हो गया। और उस डेटा में आप देखोगे बहुत ही सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन, जिसमें यूज़र नेम, पासवर्ड, ये सारी मतलब बहुत सारी डिटेल्स लीक कर दी गई है। पर चलो ये गनीमत थी कि पासवर्ड को हटा करके वन टाइम ऑथेंटिकेशन बेसिस पे लॉगिन करना शुरू कर दिया था, तो ऐसे में लोगों ने आप उन अकाउंट्स का मिसयूज़ तो एटलीस्ट नहीं किया। बट इन्फॉर्मेशन अगर एक बार रिलीज़ हो गई, जैसे कि phone number, email ID, password, delivery address, order details, ये सारी चीज़ें क्या होती है कि इंडिविजुअल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है भाई। जब उसका अटैक होता है और अटैक में कहीं फंस जाता है ना, साइबर सिक्योरिटी अटैक में, तब जाके समझ में आती है कि वाकई में बहुत ज़्यादा चिंता की बात है। तो देखो, अब वैसे तो उस बा-, बिग बास्केट को इसके बारे में आइडिया लग गया था, तो इन्होंने cyber crime cell in Bengaluru में अपनी तरफ से क्लेम भी डाल दी थी कि भाई हमारा ऐसा ऐसा कुछ हुआ था, अटैक हुआ है हमारे यहाँ पे। दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो cyber security point of view से कितना ज़्यादा वल्नरेबल है हमारा इकोसिस्टम, वो एक देखने वाली बात। साइबर सिक्योरिटी सिस्टम कितना ज़्यादा हमारा वीक है, ये क्लियर होता है। तीसरी चीज़, हमारे यहाँ पर कोई भी प्रॉपर ऐसा कोई रिजीम नहीं है, ऐसा कोई लॉ नहीं है जिसके बेसिस पे प्रॉपर पनिशमेंट दी जा सके, डेटा का प्रॉपर प्रोटेक्शन हो सके, इसकी कमी है हमारे यहाँ पर। इवन 2019 में लोकसभा में जो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल लाया गया था वो अभी भी फंसा पड़ा है। इवन जो, अ, पार्लियामेंट्री कमेटी है उन्होंने अपनी तरफ से रिकमेंडेशन देने के लिए मार्च तक का टाइम दिया था उनको, बट उन्होंने कहा कि हमें एक्सटेंशन दो, क्योंकि जब तक प्रॉपर स्क्रूटिनी नहीं होगी इस बिल की तब तक प्रॉपर एक रिजीम नहीं तैयार हो पाएगा, लॉ तैयार नहीं हो पाएगा। और जब तक है हमारे पास में कोई रॉबस्ट कानून नहीं है तब तक डील करने के लिए क्या है जी, वो है फिर हमारे पास में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट ऑफ 2000 और उस, उसी के अंतर्गत जो कानून है इन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2011, इनके तहत ही कहीं ना कहीं डेटा का प्रोटेक्शन किया जा सकता है। पर एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि ये इनएडिक्वेट हैं। ठीक है, तो भाई बात ऐसी है कि बड़ी चिंता की बात है, ये हैक्स तो होते ही रह रहे हैं। अब मुंबई में ब्लैकआउट की बात हुई थी, अभी हमने देखा था, ठीक है, अक्टूबर में हुआ था ये, लगभग अक्टूबर के टाइम पे। सिमिलरली आप ये देख सकते हो कि अभी ये बिग, बिग बास्केट का और आ गया। वैसे बिग बास्केट को अभी परचेज करने वाली है, अ, सॉल्ट टू सॉफ्टवेयर कॉन्ग्लोमरेट है ये टाटा ग्रुप का, तो केवल अप्रूवल की बाकी है कि हाँ कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जैसे अप्रूवल दे देगा तो बिग बास्केट को सॉल्ट टू सॉफ्टवेयर कॉन्ग्लोमरेट है वो टेक ओवर कर लेगा। ओके, तो बेसिकली हमारा पॉइंट क्या था कि हमारे यहाँ पर रिजीम है कि नहीं है, क्या हमारे यहाँ पर कानून की कमी है, कानून कमी है तो क्या कोशिशें की जा रही है, क्या प्रोग्रेस है, वो सारी चीज़ें हमने देख ली। आगे चलते हैं।
आरबीआई ने अपनी तरफ से प्राइवेट बैंक के एमडी, सीईओ इनकी एज पर कैप लगा दिया, बोला 70 साल से ज़्यादा की उम्र नहीं हो सकती। ठीक है, तो अब देख लेते हैं इस रिपोर्ट को थोड़ा डिटेल में। आरबीआई ने मंडे को फिक्स कर दिया है कि managing director, chief executive director और होल टाइम डायरेक्टर्स जो हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में, उनका मैक्सिमम टेन्योर 15 साल का होगा और उनकी खुद की एज उस फंक्शनरी की वो 70 साल से ज़्यादा नहीं हो सकती। साथ में इन नॉर्म्स में जो बात कही गई है वो कुछ ऐसी है कि जो डब्ल्यू टी डीज है, that means whole time directors हैं, उनका अपॉइंटमेंट अगर होता है तो उनका प्रॉपर एक मेंटेनेंस रखा जाएगा कि हाँ बोर्ड में उनकी क्या, उनको कमेटी भी स्टैब्लिश करनी होगी, एज टेन्योर, उनको रेम्यूनरेशन कितना मिलेगा, वो सारी चीज़ें इन्होंने बताई है आरबीआई ने अपने जो डिक्लेरेशन अभी किया है आरबीआई ने अपनी तरफ से। जबकि नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स जो होंगे उनकी और थोड़े रिलैक्सेशन दे दी है कि हाँ वो 75 साल तक मतलब बोर्ड के चेयरमैन बन सकते हैं ना, अगर नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है तो 70 साल, दोनों में आप डिफरेंस समझ लेना एक तो। इसके अलावा यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो प्रोविजंस डिक्लेयर किए गए हैं वो ये कि बोर्ड के बोर्ड बोर्ड के द्वारा एक ऑडिट कमेटी भी स्टैब्लिश की जाएगी। उस ऑडिट कमेटी के अंदर जो चेयरमैन होगा ना बोर्ड का, वो मेंबर नहीं हो सकेगा। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो एक तो ऑडिट कमेटी जिससे कि वो पूरी फंक्शनिंग देख सके, और साथ में कोरम भी फिक्स कर दी कि मिनिमम 3 मेंबर्स तो उस ऑडिटिंग कमेटी में होंगे ही, ज़्यादा करो तो आपकी बस की बात हो तो ठीक है, बट 3 बंदे तो एटलीस्ट होने ही चाहिए बोर्ड मेंबर्स, पर चेयरमैन नहीं होगा बोर्ड का, ये ध्यान रखना। अच्छा, दूसरा यहाँ पर बोर्ड को कॉन्स्टिट्यूट करनी पड़ेगी एक management committee, risk management committee भी स्टैब्लिश करनी पड़ेगी, जिसमें मेजोरिटी किसकी रहेगी, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स की। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स, आपको सीधी सी बात है कि जो डायरेक्टर्स अपना ओपिनियन दे सकते हैं, बट एक्चुअल में इंप्लीमेंट होगा क्या, जो एग्जीक्यूटिव चाहेंगे, तो वो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हो जाएंगे। सिमिलरली अगर आपसे कोई पूछे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स वो डायरेक्टर्स होते हैं जो कि बोर्ड मेंबर तो हैं ही, पर वो रिप्रेजेंट किनको कर रहे हैं, जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए वो लोग बैठे हैं, है ना। तो ऐसे करके ये पूरा प्रोविजन प्राइवेट बैंक्स के लिए है। ओके, और बाकी इसके अंदर जो काम की चीज़ है वो और देख लेते हैं। इसके अलावा जो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं उनका टेन्योर 8 साल का एक बार फिक्स कर दिया है कि वो 8 साल तक बोर्ड मेंबर बने रहेंगे, और अगर उनको लगातार दूसरे टेन्योर के लिए भी अगर वो अपॉइंटमेंट चाहते हैं तो कम से कम 3 साल का उनको गैप देना पड़ेगा। मतलब एक बार अगर कोई नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनता है ना प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट बैंक्स के बोर्ड मेंबर्स की बात करें, तो वो 8 साल तक एक साथ रहेंगे, फिर उनको 3 साल का गैप देना पड़ेगा और फिर बाद में अगेन 8 साल के लिए वो अपॉइंट हो पाएंगे। तो ये कूलिंग ऑफ पीरियड बोला जाता है। ठीक है, ऐसे ही इधर आप देखोगे कि जो M D, C E O, या फिर जो होल, होल टाइम डायरेक्टर्स हैं, परमानेंट जो डायरेक्टर्स हैं, अगर वो प्रोमोटर्स बनते हैं, प्रोमोटर्स हैं या मेजर शेयर होल्डर्स बनते हैं, मतलब कि मान लो कोई बैंक है, एच डी एफ सी की बात करो, एच डी एफ सी में कोई प्रोमोटर है, कोई प्रोमोटर का मतलब जो मेन हेड है, जिसके बहुत बड़े शेयर्स हैं, बहुत बड़ा मालिकाना हक है एच डी एफ सी में, अगर वो अगर बोर्ड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का एम डी या सी ई ओ या डब्ल्यू टी डी बनता है इसका, एच डी एफ सी का, तो ऐसे में वो इस पोस्ट को बारह साल से ज़्यादा नहीं रख पाएंगे अपने हाथ में। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बारह साल से। और अगर कोई ऐसी सर्कमस्टांसेस आ गई कि हाँ भाई उनका टेन्योर थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ेगा, तो वो पंद्रह साल तक रह पाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये जो बारह से पंद्रह साल का टाइम है ना, इसके बीच में भी उनको मतलब एक तरीके से, अ, एक बहुत ज़्यादा मतलब अपनी तरफ से अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस की कंडीशन होनी चाहिए कि हाँ भाई अब तो बनाना ही पड़ेगा, इनके अलावा हमारे पास में दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं, तब जा कर के फिर उनका कंटिन्यूअस पीरियड चलता रहेगा। तो ये चीज़ें आपके सामने है, बिल्कुल स्क्रीन पे मैंने सेट कर दिया है, थोड़ा सा और इसको जूम कर देता हूँ, आप एक बार और खुद से रीडिंग मार दोगे अच्छे से समझ में आ जाएगा। आर्टिकल बिल्कुल सीधे सीधे स्टेटमेंट्स हैं। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही था जो हमने डिस्कस कर लिया। Thank you very much.